पांढुर्णा हाईवे स्थित बिहाड़ा फाटा में केलवद पुलिस ने नाकाबंदी कर मध्य प्रदेश से आ रहे कंटेनर से कपास के प्रतिबंधित बीज जब्त किए। यह कार्रवाई बुधवार रात 9 बजे की है। पुलिस सूत्रों के अनुसार थानेदार दिलीप ठाकुर को मध्य प्रदेश से nagpur की ओर से प्रतिबंधित कपास बीज एक कंटेनर में भरकर जाने की सूचना मिली थी। इस आधार पर छिंदवाड़ा मार्ग तथा पांढुर्णा मार्ग पर नाकाबंदी की गई। पांढुर्णा मार्ग बिहाड़ा फाटा पर कंटेनर क्रमांक M H forty A N nine four nine five की तलाशी लेने पर कपास के प्रतिबंधित बीज मिले, जिसमें मेघना 45 के 2850 पैकेट, विडगार्ड के 2900 पैकेट, आरका 18 के 500 पैकेट, कल्पवृक्ष के 2000 पैकेट, विजया के 650 पैकेट, काव्या के 1000 पैकेट, राघवा 9 के 900 पैकेट, के सी एच एच 111 के 150 पैकेट तथा के सी एच एच 555 के 150 पैकेट, इस तरह कुल 11,100 पैकेट जब्त किए। पुलिस ने वाहन समेत एक करोड़ पाँच लाख तेरह हजार सात सौ रुपए का मुद्देमाल जब्त किया। आरोपी सुरेंद्र पर्वत सिंह धाकड़, nagpur बरधामना, महावीर पायल, आरजीटी ट्रांसपोर्ट पंचवटी, इंदौर, मध्य प्रदेश पर मामला दर्ज किया गया है। इस कार्रवाई के दौरान थानेदार दिलीप ठाकुर, पीएसआई अर्जुन ठाकुर, देवा देवकाते, सचिन येलकर, रविंद्र चटप, पंकज कोहाड़, किशोर ठाकरे, गुणवंता डाखोले, कृषि अधिकारी M B Keche, A S Kore, H N Ghodmare, C B Chavane, C A Wankhede, H B Mankar उपस्थित थे। INBCN NEWS के लिए सावनेर से किशोर डुंडुले की रिपोर्ट।